हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे ऑफिशियल YouTube channel पे। इसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों, ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series 13 चल रही है और इस सीरीज़ में आपको mixture and alligation का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ये mixture and alligation का लेवल 1 है और ये लेवल 1 का ये लास्ट वीडियो है, ठीक है। यहाँ पे आपका लेवल 1 समाप्त हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये पार्ट 8 है और इसमें जो लास्ट के जो 5 क्वेश्चंस बचे हुए ना लेवल 1 के, उन सारे क्वेश्चंस का यहाँ पे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। मतलब क्वेश्चन नंबर 36 से लेकर क्वेश्चन नंबर 40 तक के सॉल्यूशन के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। अब आपका क्या था कि जिस बुक का मैं करवा रहा हूँ इसमें आपको सिर्फ आपको लेवल 1 है, ठीक है, लेवल 2 एलिगेशन का नहीं है। तो इसका मतलब आप एक तरह से ये भी कह सकते हो कि mixture alligation का ये लास्ट वीडियो, ठीक है। इसके बाद कोई वीडियो नहीं आने वाली, इसके ऊपर कोई लेक्चर नहीं आने वाला, ठीक है। तो दोस्तों, ये जो Quantitative Aptitude book है जो कि कैट ली बुक है और ये Arun Sharma के द्वारा लिखी गई बुक है, तो इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो जितने भी सवाल होंगे ना सारे इसी बुक के होंगे, ठीक है। तो जो भी भाई बंधु अगर ssc cgl का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, या फिर आपको ibps bank po clerk हो गया, ठीक है, या फिर sbi bank po clerk हो गया, ठीक है, या फिर आपका कैट का एग्जामिनेशन हो गया, या फिर जैट हो गया, या फिर मैट हो गया, या कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो गया, तो आप इस बुक को रेफर कर सकते हो, आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हो। साथ ही साथ ये वीडियो भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी जो भी इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिएगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चाहो तो डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। साथ ही साथ जो मेरा व्हाट्सएप का जो ग्रुप है और जो मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे मैं वीडियोस के लिंक डाल देता हूँ, साथ ही साथ आपको पीडीएफ भी वहाँ पे डाल देता हूँ, प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर आप मेरे साथ वहाँ पे जुड़े हुए हो तो आपको आ, कोई भी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, साथ ही साथ आपको पीडीएफ का भी लिंक वहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो चलिए लेट नहीं करते, एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं और उनका सॉल्यूशन देखते हैं। हाँ, तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है। पहला सवाल ये है कि a man buys milk at 85 rupees per litre and dilutes it with water. He sells the mixture at the same rate and thus gains 11.11%. Find the quantity of water mixed by him in every liter of milk. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक आदमी जो है ना वो आ, मिल्क खरीदता है जिसका रेट कितना था आपको पिचासी रुपीज़ पर लीटर था, ठीक है। अब उसने उसको डाइल्यूट कर दिया वाटर से, ठीक है, कुछ उसमें पानी डाल दिया। अब उस mixture को वो उसी रेट पे बेच दिया, मतलब कितने पिचासी रुपए पे ही बेच दिया, जिसमें उसको 11.11% का क्या हो रहा है वहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। समझ गए बात को। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है कि पर लीटर में हमने कितना वाटर मिक्स किया था, ये हमें यहाँ पे बता दीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा आपका आ, सबसे पहले तो देखो यहाँ पर हमारे पास एक तो मिल्क है और एक क्या आपको वाटर है, ठीक है। तो वाटर की क्वांटिटी हमें नहीं पता है, तो वही पूछा जा रहा है find the quantity of the water mixed in every litre of the milk, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक तो आपको हो गया वाटर और एक क्या हो जाएगा आपका mixture हो जाएगा, ठीक है। ये दो, सॉरी एक मिल्क हो जाएगा और एक वाटर हो जाएगा। ये इधर हमने वाटर लिख लिया और इधर क्या लिख लिया आपको मिल्क लिख लिया, ठीक है। अब मिल्क का जो रेट था वो कितना था आपको एटी फाइव रुपीज़ था, ठीक है। अब वाटर क्या होता है फ्रीली अवेलेबल होता है, तो इसका कोई भी रेट नहीं है, इसलिए इसको हम क्या मान के चलेंगे, जीरो मान के चलेंगे, ठीक है, क्योंकि उसका कोई रेट नहीं होता, फ्रीली अवेलेबल होता। अब इसी mixture को हमने कितने में बेचना है, एटी फाइव रुपीज़ में बेचना, और एटी फाइव में हम बेच के वहाँ पे कितना कमा रहे हैं, हम वहाँ पे eleven point one one percent कमा ले रहे हैं, उसी रेट पे बेच रहे हैं ना, ठीक है। इतना का हमें क्या हो रहा प्रॉफिट हो रहा, मतलब कितना का प्रॉफिट हो रहा, वन बाई नाइन का प्रॉफिट हो रहा। तो कितने से हमें इसका हमें निकालना पड़ेगा कि इस mixture का कितना कॉस्ट प्राइस बैठा, ठीक है। तो उसके लिए हमें कितने से इसका डिवाइड करना पड़ेगा, वन बाई टेन से। तो वन बाई टेन से जब हम डिवाइड करें तो एट पॉइंट फाइव इसमें से क्या कर लेंगे हम लोग, माइनस कर लेंगे। एट पॉइंट फाइव जब हम माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। तो इतना कॉस्ट पड़ा, ठीक है, जो mixture हमने बनाया उसका इतना कॉस्ट हुआ आपको सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव। अब एक काम करेंगे, eighty five minus seventy six point five करेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, यहाँ पे एटी फाइव माइनस कितना हो जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है। ये दोनों को हम लोग माइनस करते हैं, एलिगेशन में यही काम करते हैं, दोनों को माइनस करने पे आ जाएगा आपका एट पॉइंट फाइव और ये जाएगा seventy six point five minus zero, that is ये वही ज्यों का त्यों आ जाएगा सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों को चलिए डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपका रेशियो निकल के आ जाएगा कितने का, वन इस टू नाइन, ठीक है। कितना आ जाएगा आपका, वन इस टू नाइन आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोगों से क्या पूछेगा, find the quantity of water mixed by him in every litre of milk, ठीक है। तो वाटर तो ये देखिए कितना आपका यहाँ पे रेशियो निकल के आया क्वांटिटी का, नौ में कितना आपको है वाटर, आपको वन है, ठीक है। तो पर लीटर हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है, वाटर पर लीटर मिल्क में कितना किया गया, तो देखो पर लीटर में अगर हम निकालना find the quantity of water, तो क्वांटिटी ऑफ वाटर कितना हो जाएगा, वन आपका ऊपर हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, ठीक है। पर लीटर में पूछा जा रहा हमसे, जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, जीरो पॉइंट वन वन लीटर, ये आपका आपको बढ़ता चल चला जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट ट्रिपल वन। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, ए ऑप्शन क्या आ जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए इस सवाल को भी, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अगला सवाल ये है कि in in what proportion must water be mixed with honey so as to gain 10% by selling the mixture at the cost price of the honey. Assume that water is freely available. ठीक है, देखिए in what proportion must water be mixed, ठीक है, हमें क्या करना, पानी को मिक्स करना हनी में, जिससे क्या हो टेन परसेंट का हमें टेन परसेंट का हमें वहाँ पे क्या मिल सके, गेन हो सके। By selling the mixture at the cost price, हमें कॉस्ट प्राइस पे ही बेचना है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि हमें एज्यूम करना है कि वाटर हमें क्या हो रहा है आपको फ्रीली अवेलेबल है, ठीक है। तो देखो सिंपल सा है ये भी, यहाँ पर भी आपको कौन सा आपको वाटर है और यहाँ पर क्या आपको हनी है, ठीक है। अब देखो वाटर क्या मुझे फ्रीली अवेलेबल है तो उसको ज़ीरो उसका रेट हो गया, ठीक है। अब हनी का हमें कोई रेट यहाँ पे बताया नहीं गया, तो हनी का कोई रेट नहीं तो हम एच लेके चलते हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि हमने हनी में पानी मिक्स कर दिया और दस प्रतिशत के प्रॉफिट पे हम उसे क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं उसी रेट पे, ठीक है। मतलब हनी का रेट कितना था एच, हम जब एच पे ही बेच रहे हैं तो हमें कितने का प्रॉफिट हो रहा है, टेन परसेंट का क्या हो रहा है आपको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। ठीक है, यहाँ पर जब हम इसका कॉस्ट प्राइस निकालेंगे तो ये आ जाएगा आपको कितना, टेन एच अपॉन में कितना आ जाएगा आपको इलेवन, ठीक है। तो ये आ गया आपका कॉस्ट प्राइस। अब चलिए सिंपली यहाँ पे क्या लगा लेते हैं हम लोग, एलिगेशन लगा लेते हैं। तो एच माइनस यहाँ पर क्या लिखेंगे, H minus ten H upon में इलेवन, और यहाँ पर कितना हो जाएगा टेन एच अपॉन में इलेवन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ माइनस करोगे तो ये आ जाएगा आपका एच अपॉन में इलेवन और यहाँ पर हो जाएगा आपका टेन एच अपॉन में इलेवन। अब इन दोनों का रेशियो निकालो तो ये दोनों इलेवन कैंसिल आउट हो गए, ये भी कैंसिल आउट हो गए, कितना हो जाएगा वन इज टू टेन। तो रेशियो कितना हो गया आपका वन इज टू टेन के रेशियो हमने क्या किया था, उसको मिक्स किया था। कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से करेक्ट। क्लियर है, यहाँ तक समझ गए होंगे सवाल को। चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि a milkman stole milk from a can that contained 50% of the milk and he replaced that, uh, what he had stolen with a milk having 20% milk. The bottle then contained only 25% milk. How much of the bottle did he steal? ठीक है, देखिए एक मिल्कमैन जो है ना, आ, मिल्क चोरी करता है जिसमें आपको 50% क्या था, आपको मिल्क था, और जितना चोरी किया, आ, स्टोल, आ, उतना ही से वो क्या कर देता वहाँ पे, उतना ही मिल्क से उसको क्या कर देता, फिर से रिप्लेस कर देता twenty percent of the milk. वैसे ही with milk having twenty percent of the milk, ठीक है। जिस मिल्क से वो उसको रिप्लेस करता है, जितना चोरी करता है उसमें कितना था, ट्वेंटी परसेंट मिल्क है। अब उस बॉटल में कितना बच गया आपको, ट्वेंटी फाइव परसेंट मिल्क बच गया। तब से आपसे क्या पूछा जा रहा है, how much bottle did he steal, तो वो उसने ए, कितना बॉटल स्टील किया है, चोरी किया है, वो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या आपको कि फिफ्टी परसेंट आपको जहाँ से चोरी किया उसमें कितना था मिल्क आपको, फिफ्टी परसेंट था। अब जिससे वो रिप्लेस किया उसमें कितना मिल्क था आपको, ट्वेंटी परसेंट मिल्क था उसका कॉन्सेंट्रेशन। अब ये टोटल जो मिल्क का कॉन्सेंट्रेशन हो गया वो कितना हो गया आपको, पच्चीस परसेंट हो गया। क्लियर है। चलिए अब सिंपली एलिगेशन लगा लीजिए, twenty minus twenty five that is minus five percent हो जाएगा यहाँ पे, और ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव क्या हो जाएगा यहाँ पे भी आपका फाइव परसेंट हो जाएगा, सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से जो रेशियो आ जाएगा वो रेशियो आ जाएगा आपका कितना, वन इज टू फाइव का रेशियो कितना आ गया, वन इज टू फाइव का। तो देखो ये तो एक ये आ गया इसका रेशियो और ये कितना आपको पाँच है, ठीक है, एक ये वाला ये एक पाँच है, मतलब हमारा कितना है आपको पाँच पार्ट उसने चोरी किया और टोटल कितना हो जाएगा five plus one that is six, ठीक है। और इंटू क्या कर लेंगे हम लोग, हंड्रेड कर लेंगे और यहाँ से आ जाएगा आपको कितना eighty three point three three percent, कितना आ जाएगा eighty three point three three percent क्या आ जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, समझ गए होंगे। चलिए अब अगला सवाल कर लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये कि Shruti possessing ten thousand rupees lent a part of it at five percent simple interest and the remaining at twenty percent simple interest. Her total income after five years was seven thousand five hundred. Find the sum lent at twenty percent rate. ठीक है, देखिए श्रुति जो है टेन थाउजेंड जो है कि लेंट पे देती है, कुछ उसका पार्ट कितने पे देती है आपको पाँच परसेंट पे देती है सिंपल इंटरेस्ट और रिमेनिंग जितना बच गया उसको ट्वेंटी परसेंट का सिंपल इंटरेस्ट पे दे, दे देती है। ठीक है, हर total income after five years, तो टोटल इनकम उसको कितना हो रहा है आपको पचहत्तर सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का हो रहा है कितने पाँच पर पाँच ईयर्स में। अब वो बीस प्रतिशत पे कितना दी है पैसा वो आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो देखिए एक तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे हो गया आर वन और एक क्या हो जाएगा आपका आर टू। ठीक है, एक उसने एक पार्ट को दिया उसने पाँच प्रतिशत पे और एक पार्ट को उसने दिया ट्वेंटी परसेंट पे। ठीक है, अब उसको जो टेन थाउजेंड उसने दिया उसने उसको कितना का प्रॉफिट हो, ए, जो उसको इंटरेस्ट आया इनकम कितने का हुआ सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। ठीक है, कितना दिया था उसने टेन थाउजेंड दिया था। कितने साल के लिए उसने दिया था, पाँच साल के लिए दिया था। और यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट का हो जाएगा आर अपॉन में हंड्रेड। ठीक है, अब यहाँ से क्या कर लेंगे, ये दो जीरो दो जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो गया, दो जीरो दो जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से आर जो निकल के आ जाता है वो आ जाता है आपका कितना पंद्रह परसेंट। ठीक है, तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे पंद्रह परसेंट लिख लेंगे। ठीक है, अब सिंपली आप एलिगेशन लगा दो तो twenty minus fifteen that is five और यहाँ से जो fifteen minus five that is ten और यहाँ से रेशियो आ जाएगा वन इज टू टू का, कितना आ गया वन इज टू टू का रेशियो आ गया। ठीक है, तो हमें क्या निकालना, बीस प्रतिशत का निकालना। तो बीस प्रतिशत का कितना हो जाएगा आपका प्रिंसिपल कितना आपका टोटल टेन थाउजेंड है, उसको कितने से डिवाइड करोगे two plus one that is three से, और कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें टू से मल्टीप्लाई कर देना है क्योंकि हमें ये टू वाला पार्ट निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका ट्वेंटी परसेंट वाला का प्रिंसिपल आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका टेन थाउजेंड इधर है और टू इधर है, तो इसको जो हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा four times six point six seven rupees. ठीक है, तो इतना रुपीज़ हमने किस पे दिया था, ट्वेंटी परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया था। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए इस सवाल को? ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं।
हाँ, तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल यह है कि श्रमम, Shraman decides to travel 100 kilometers in 8 hours, partly by foot and partly on a bicycle. His speed on foot being 10 kilometer per hour and that on the bicycle being 20 kilometer per hour. What distance would he travel on foot? देखिए श्रवण ने डिसाइड किया कि उसे 100 किलोमीटर्स 8 घंटे में तय करना है, ठीक है। कुछ पार्ट वो जाएगा फुट से, कुछ पार्ट जाएगा वो बाइसाइकिल से। तो उसकी स्पीड जो फुट पे जब वो पैर से कदमों, कदम से चल रहा तो वो कितना हो रहा है आपको 10 किलोमीटर पर आवर, और जब साइकिल से जा रहा तो उसका कितना हो रहा है आपको 20 किलोमीटर पर आवर। तो उसने फुट से पैर से कितने दूर तक चला है वो हमें यहाँ पे बताना है, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा आपका फुट और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका बाईसाइकिल, ठीक है। तो फुट पे उसकी स्पीड कितनी है, 10 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। और जब बाईसाइकिल से जाता है तो तब उसकी स्पीड कितनी है, 20 किलोमीटर पर आवर है। क्लियर है। अब देखिए यहाँ से हम स्पीड निकाल सकते हैं, एवरेज स्पीड कितना हो जाएगा, ये 10 किलोमीटर है 8 घंटे में, तो एवरेज स्पीड कितना हो जाएगा, एवरेज स्पीड अगर हम निकालना चाहें तो ये हो जाएगा 100 और बटे में 8 हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका एवरेज स्पीड हो गया किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए 100 अपॉन में 8, इसको चाहे तो डिवाइड कर सकते हो मत, लेकिन मत डिवाइड कीजिएगा। क्या कीजिए सिंपली इसको भी 8 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको भी 8 से और इसको भी 8 से, ठीक है। तो जो निकल के आ जाएगा मेरा कितना आ जाएगा, 80 हो गया, और ये कितना हो गया आपका 160, और ये कितना हो जाएगा आपका 100 हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है। अब इसको चलिए माइनस कर, 160 माइनस 100 दैट इज 60, 100 माइनस 80 दैट इज 20, ये हो जाएगा आपका कितना थ्री इज टू वन का रेशियो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो थ्री इज टू वन आता है ना, ये कभी भी आपका जो रेशियो आएगा वो आएगा आपका किसका, टाइम का रेशियो आता है। किसका रेशियो आता है, टाइम का रेशियो आता है। और टाइम उसने टोटल कितना लिया यहाँ पे, 8 घंटे लिया। तो चलो 8 घंटे का निकाल लेते हैं। टाइम है दो, दोनों, एक तो फुट है आपको और दूसरा क्या आपको बाईसाइकिल, तो रेशियो कितना आपको थ्री इज टू वन है। ये 4 से चला जाएगा, 3 प्लस फोर वन दैट इज 4, ये हो जाएगा आपका 6 आवर लगा फुट में और 2 आवर्स लगा उसको बाईसाइकिल में। अब हमसे क्या पूछा गया है कि what distance he travel on a foot, उसने पैर से कितना दूरी तय किया है। तो 6 आवर उसने चला है फुट से, तो फुट का क्या हो जाएगा आपका स्पीड इंटू टाइम, स्पीड कितना है उसका 10 है, और कितने घंटा चला, 6 घंटे चला, तो कितना चला होगा टोटल 60 किलोमीटर, ठीक है। तो 60 किलोमीटर उसने दूरी, अ, ट्रैवल किया है उसने पैदल, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है और मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो में जितने भी सवाल बताए ना सारे ही समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों thank you so much for watching our video and best of for your future.